नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे मांगलिक दोष के बारे में। काफी लोग अपने जीवन में इस परेशानियों का सामना करते हैं। विवाह में देरी होना या फिर विवाह के बाद बहुत ही ज्यादा लड़ाई झगड़े होते रहना, ये सभी चीजें मंगल दोष के कारण होती हैं। किसी की कुंडली में भरपूर मंगल दोष होता है तो किसी की कुंडली में आंशिक यानी कि आधा मंगल दोष होता है, तो इससे भी जीवन में परेशानी, स्ट्रगल हमेशा ही बना रहता है। कोई भी काम आप करेंगे तो उसमें आपको बहुत ही ज्यादा दुखी होना पड़ जाता है या फिर बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल करनी पड़ती है। मंगल दोष के कारण आए दिन कुछ न कुछ होता रहता है, क्योंकि मंगल दोष व्यक्ति की लाइफ में, जिंदगी में स्ट्रगल को बनाए रखता है। कुछ लोगों को बहुत ही ज्यादा चोट तो लगती रहती है, लेकिन यह भी मंगल दोष के कारण ही होता है। तो ऐसे में आपको विशेष बातों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी होता है। यदि आप मंगल दोष से जुड़े हुए उपाय करते हैं तो आपके जीवन से मंगल दोष के जितने भी बुरे प्रभाव होते हैं वो खत्म हो जाते हैं और उससे होने वाले स्ट्रगल दुख नहीं आते हैं। वैसे तो मंगल दोष बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचाता है, लेकिन यदि आप इससे जुड़े हुए उपाय करते हैं तो फिर मंगल दोष का आपके जीवन के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ता है। तो चलिए जानते हैं आप अपनी कुंडली में, अपने जीवन में मंगल दोष को कैसे दूर कर सकते हैं। इसका सबसे बेहतर उपाय ये है कि जिस व्यक्ति की कुंडली में मंगल दोष होता है उसको मंगल के दिन गुड़ को खरीद कर रखना चाहिए। जिस व्यक्ति की शादी हो गई है उस व्यक्ति को अपने जीवन साथी को उसमें से थोड़ा सा गुड़ अपने हाथों से अपने जीवन साथी को खिलाना चाहिए। ऐसा करने से मंगल दोष से होने वाले दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं और आपस में लड़ाई झगड़ा बिल्कुल भी नहीं होता है। आजकल काफी लोग शादी के बाद लड़ाई झगड़े से बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं और यदि आप ऐसे में इस उपाय को करते हैं तो आपस में प्यार बढ़ता है और बिल्कुल भी लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं। आपको ये गुड़ मंगलवार को ही खरीदना है और उसके बाद रोज अपने हाथों से अपने जीवन साथी को गुड़ को थोड़ा-थोड़ा करके खिलाना है। ऐसा करने से लड़ाई झगड़े समाप्त हो जाते हैं और आपस में प्यार बनने लगता है। दूसरा है दोस्तों, जिन लोगों की अभी तक शादी नहीं हुई है, जीवन में कुंडली में मांगलिक दोष है, तो उनको किसी भी मंगलवार के दिन अपने वजन के बराबर गुड़ खरीदकर गौशाला में दान करना चाहिए। ऐसा करने से भी मांगलिक दोष दूर हो जाता है और उनसे होने वाले जितने भी दुष्प्रभाव हैं वो आपके जीवन पर नहीं पड़ते हैं। तीसरा है दोस्तों, अगर आपके जीवन में मंगल के कारण बहुत ही ज्यादा परेशानियां बनी रहती हैं तो आप इसको नियम बनाएं कि साल में एक बार आपको रक्तदान जरूर करना चाहिए। जितने लोगों की कुंडली में मांगलिक दोष भरपूर होता है उनको साल में एक बार रक्तदान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से मांगलिक दोष के जितने भी दुष्प्रभाव होते हैं वो आपके जीवन पर नहीं पड़ते हैं और आपके सभी कार्य आसानी से होने लगते हैं। मंगल दोष के कारण जीवन में परेशानियां, स्ट्रगल बना रहता है। तो जो भी उपाय हमने आपको बताया है उसमें से कोई भी उपाय आप कर सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।